हेलो दोस्तों, कैसे हैं? आज हम लोग का वो दिन आ गया है दोस्त, जिस समय हम लोग Tense का आखिरी पड़ाव पे हैं। हम लोग Present Tense पढ़े, Past tense पढ़े, फ्यूचर पढ़े, प्रेजेंट का एक अलग तरह का डिफिनीशन पढ़े। आज हम लोग Tense के structure को साबित करेंगे कि वो structure वही क्यों होता है, कोई और क्यों नहीं होता। बहुत सारे लोगों को बताए, आज आपकी बारी है, सिखा रहे हैं हम आपको, ध्यान से देखिएगा, बहुत मज़ेदार चीज़ है। इसको समझने के पहले थोड़ा सा चीज़ हम आपको समझाना चाहेंगे, वर्ब का फॉर्म। वर्ब का फॉर्म जब तक आप नहीं समझेंगे दोस्त, बहुत मुश्किल हो जाएगा इस चीज़ को बता पाना, ठीक है। चलिए पहले वर्ब का फॉर्म सीखेंगे, वर्ब का फॉर्म कैसे चलता है और क्यों यूज होता है। <clears throat> चलो यहां मान लेते हैं we one है दोस्त, ठीक है, ये we to है, ये we three है, ये we four है, वी फाइव है। इसका एक्चुअल मजा दोस्त आपको अंतिम में समझ में आएगा, कैसे इसको समझते हैं, इसका अंतिम मजा अंतिम में है दोस्त। अब we one का यूज कैसे करते हैं आपको पता है? We one का मतलब क्या होता है, हम सबका मतलब समझाते हैं, कहां यूज होता है, कैसे यूज होता है। We one का जो यूज होता है ये, ये हो गया आपका प्लूरल फॉर्म इन प्रेजेंट, ठीक है। We to का मतलब क्या हो गया? पास्ट फॉर्म, ये प्रेजेंट में है प्लूरल, ये है पास्ट का फॉर्म है, ठीक है। We three क्या है? अब यहां से समझना बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त, बहुत ध्यान से समझिएगा, इधर बहुत काम का चीज है। इसको पहले बता दें, ये है singular form, singular form of verb in present. देखिए दोनों में क्या अंतर है, we one और वी फाइव में क्या अंतर है। जो we one है ये प्लूरल फॉर्म इन प्रेजेंट है, plural form of verb in present. ये क्या है? पास्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, और ये क्या है? Singular form of verb in present. Clear है? अब यहां देखिए we three में <clears throat> ये जो है हमारा पास्ट पार्टिसिपल है, पास्ट पास्ट पार्टिसिपल है। पास्ट पार्टिसिपल का मतलब क्या होता है दोस्त? इसका इस्तेमाल कहां करते हैं? सबसे पहला कैसे करते हैं पास्ट पार्टिसिपल का इस्तेमाल कैसे करते हैं दोस्त? सबसे पहला इस्तेमाल करते हैं एडजेक्टिव के रूप में, दूसरा एडजेक्टिव के रूप में। क्लियर है दोस्त? बहुत ही इंपॉर्टेंट है एडजेक्टिव, ये समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं, एडजेक्टिव के रूप में करते हैं। और दूसरा कैसे इस्तेमाल करते हैं इसका इस्तेमाल, बताइए, कुछ ध्यान में है? इसका इस्तेमाल करते हैं जब काम पूरी तरीके से खत्म हो गया रहता है, काम पूरी तरीके से खत्म हो गया रहता है। ठीक है, क्या बोलेंगे इसको? काम जब पूरी तरीके से खत्म हो गया हो। ध्यान दीजिएगा जो जो हम बोल रहे हैं, जब काम पूरी तरीके से खत्म हो गया रहता है तब हम लोग वहां पर पास्ट पार्टिसिपल यानी we three का इस्तेमाल करते हैं, एडजेक्टिव के रूप में we three का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, और we four का इस्तेमाल ये क्या है, इसको बोलते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। क्या बोलते हैं दोस्त? प्रेजेंट, प्रेजेंट पार्टिसिपल है ये। इसका इस्तेमाल कहां करते हैं? एडजेक्टिव के रूप में करते हैं दोस्त। दूसरा नाउन के रूप में करते हैं दोस्त इसका इस्तेमाल। तीसरा और बताइए, और बताइए कहां इस्तेमाल करते हैं? <clears throat> इसका इस्तेमाल करते हैं जब काम अभी वर्तमान में चल रहा हो तो। काम यदि वर्तमान में चल रहा हो तो, यानी इतने सारे जगहों पर हम लोग प्रेजेंट पार्टिसिपल का इस्तेमाल करते हैं, यानी we four का इस्तेमाल करते हैं। कहां कहां पे? एडजेक्टिव के रूप में, नाउन के रूप में, काम यदि वर्तमान में चल रहा हो तो, इन तीनों जगहों पर हम लोग प्रेजेंट पार्टिसिपल का इस्तेमाल करते हैं। पास्ट पार्टिसिपल का इस्तेमाल कहां करते हैं? एडजेक्टिव के रूप में, और जब काम पूरी तरीके से खत्म हो गया हो तो करते हैं। ये क्या है? पास्ट फॉर्म ऑफ वर्ब है, यानी वर्ब का पास्ट फॉर्म। जैसे हम लोग प्रेजेंट की बात करते हैं ना दोस्त, जो बीत गया पास्ट, पास्ट के लिए। ये क्या है? We one जो है प्लूरल फॉर्म ऑफ वर्ब है, वर्ब का प्लूरल फॉर्म है प्रेजेंट में। और वी फाइव क्या है दोस्त? वर्ब का सिंगुलर फॉर्म है प्रेजेंट में। क्लियर है? कोई दिक्कत? चलो आगे बढ़ते हैं, समझना बहुत जरूरी है, हम सब इसी का इस्तेमाल करेंगे दोस्त हर जगह पे। क्लियर है? <clears throat> जैसे मान लेते हैं गो लिखते हैं, तो यहां क्या लिख देंगे? वेंट। यहां क्या लिख देते हैं दोस्त? गॉन। यहां क्या लिख देते हैं? गोइंग। यहां क्या लिख देते हैं?
गोज, ऐसे ही होता है ना, ये तो हम लोग जानते हैं, सबको जानते हैं, एवरीवन नोज दैट। तो बोलेंगे सर इसमें बुराई क्या है? वो कोई बुराई नहीं भैया, हम लोग को तो यही जानना ही है, सीखना ही है। हम आपको पहले ही बताएं कि हम लोग सब जानते हैं, बट क्यों हम लोग को ध्यान में नहीं है, बस हम वही आपको बस रिमाइंड करा रहे हैं दोस्त। जैसे <clears throat> यहां मान लेते हैं प्ले है दोस्त, play, played, played, playing, plays, ठीक है दोस्त, यहां तक में तो कोई दिक्कत नहीं होगा आप लोगों को, ग्रेट। अब कुछ और भी चीज हम लोग बात करते हैं, जैसे बी, बी जानते हैं ना दोस्त, बी वॉज बीन ऐसे चलता है। तो बी का मतलब क्या होता है, बी क्या है, एक तरह का एक्सुलरी वर्ब उस पॉइंट पे जो हम लोग यूज करते हैं उसके लिए हम लोग बी का इस्तेमाल करते हैं, टू प्लस बी, ऐसे ना करते हैं ना दोस्त, I am to go, you are to come, ऐसे करके हम लोग जो इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर प्लूरल फॉर्म में आर चलता है, एट सम एक्सटेंट पे एम भी चलता है, ठीक है। इसका पास्ट क्या होगा, वाज होगा। अब वाज होगा तो वर भी होगा ना दोस्त, दोनों होगा ना सिंगुलर प्लूरल में। इसका क्या होगा, यहां पर बीन, ठीक है, यहां पर क्या होगा, बीइंग, और यहां पर क्या होगा, सिंगुलर फॉर्म है दोस्त, तो क्या होगा, इज, ध्यान में है, इज होगा। कोई दिक्कत, क्लियर है। अब क्या होगा, हैव है, क्लियर है, तो यहां पर क्या होगा, हैव तो क्या है, we one है, तो we to क्या हो जाता है, हैड, we three क्या हो जाता है, हैड, we four क्या हो जाता है, हैविंग, और वी फाइव क्या हो जाता है दोस्त, हैज। कोई दिक्कत है यहां तक में, have, had, had, having, has, कोई दिक्कत? ये तो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं। तो आप बोलेंगे सर तो हम सब जानते हैं। अरे भैया हम कहां बोले कि आप नहीं जानते हैं, बहुत अच्छी बात है, जानते हैं तो अच्छी बात है, हम खाली रिमाइंड करा रहे हैं, बस इतना ही तो मेरा काम है। Be, was, been, being, is, have, had, had, having, has, clear? यहां तक में कोई दिक्कत नहीं दोस्त। अब हम लोग इस फॉर्म को ध्यान में रखिएगा, हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे। एक दो और लिख देते हैं दोस्त, थोड़ा ज्यादा मजा आएगा। Burn, burnt, burnt, बर्निंग, बर्न्स, ऐसा भी हम लोग लिखते हैं। हम दो चार ऐसे लिख दिए ताकि आपको थोड़ा समझना आसान हो जाए, ठीक है। यहां पर डू, यहां डिड, यहां डन, ऐसे लिखते हैं ना भैया। यहां पर डूइंग, यहां डज, ऐसा ही होता है। क्लियर है? इसको ध्यान से क्या कीजिएगा, इसको पॉज करके इसको एक बार अपने कॉपी पे फेयर कर लीजिएगा दोस्त, और इसको सामने रखिएगा। क्लियर है? इस पूरे चीज को अपने सामने रखिएगा, जो हम आपको सिखाएंगे इसको सामने रख के ही सारा काम कीजिएगा। क्योंकि हमको तो सब ध्यान में है इसलिए हम फटाफट बोलेंगे, और आपको क्या करना है, इसको अपने कॉपी पे ऊपर में लिख के रखना है। उसके बाद अब जो बताएंगे वो आपको ध्यान देना है। क्लियर है? करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं Present Tense शुरू करते हैं, या कोई भी Tense का structure क्या होता है। कोई भी Tense X वाई जेड, यानी कि हम लोग Tense पढ़ते हैं, Tense का structure होता है दोस्त subject plus verb plus object, ये हमारा Tense का structure होता है। आप बोलेंगे सर कैसे होता है? अरे भाई हम आपको साबित करेंगे ना क्यों होता है। आप बिल्कुल परेशान मत होइए, ध्यान से खाली सुनते जाइए, हर का सुनिए ध्यान से। क्लियर है? आपको और मजा आएगा, हम आपको और बढ़िया से सिखाते हैं। देखिए यहाँ Tense होता है ना, हम आपको हर चीज को साबित करके दिखाएंगे। Tense का structure क्या होता है, subject plus verb plus object होता है। खाली ध्यान से समझिए, आपको बहुत मजा आने वाला है। अभी आप लोग कोई भी उतारने का कोई काम ना करें, कोई भी चीज उतारिए नहीं बोर्ड पे, पहले समझिएगा, ज्यादा दिन तक माथे में रहेगा। ठीक है दोस्त? Present tense, past tense, future tense, तीनों का structure हम आपको बताते हैं। सबका structure यही होता है, तीनों का structure यही होता है दोस्त। ठीक है, कैसे होता है आप समझिए। इसका structure, present tense का structure हम आपको पूछे थे और आप हमको नहीं बताए थे। ठीक है, ध्यान से सुनिए। Present tense का structure क्या होता है याद रखिएगा। क्या होता है इसका structure? सब्जेक्ट प्लस, चूंकि प्रेजेंट है, आप अपना प्रेजेंट का डेफिनेशन याद कीजिए जो मेरा पहला वीडियो था Tense का।
क्या था डिफिनीशन? यदि किसी काम का असर होगा तो वो प्रेजेंट कहलाएगा, काम का असर नहीं होगा तो वो पास्ट कहलाएगा। यही था ना डिफिनीशन। बस इसी डिफिनीशन को याद रखिएगा, हम सब में उसी को यूज करने वाले हैं। पहला वीडियो को अगर आप लोग को ध्यान में नहीं है, हम आई बॉल में डालेंगे, आप जरूर से देखिएगा उस वीडियो को, तभी इसको देखिएगा। उस वीडियो को, पुराने सारे वीडियो को देख के ही इसको देखिएगा, आपको बहुत मजा आएगा, नहीं तो बहुत सारा चीज स्किप कर जाएगा आपके माथे से। ठीक है, प्रेजेंट का structure क्या होता है? अभी क्या हम आपको सिखाएं, जब वर्ब का फॉर्म सिखा रहे थे तो we one क्या था? Present form of verb plural में, और वी फाइव क्या था? सिंगुलर था, वर्ब का फॉर्म प्रेजेंट में। यानी कि प्रेजेंट में क्या चाहिए? अगर काम का असर चाहिए तो अब क्या करना पड़ेगा? प्रेजेंट मतलब क्या? काम का असर होना, है ना। अब पास्ट मतलब क्या? काम का असर नहीं होना। काम का असर होने के लिए क्या चाहिए आपको? प्रेजेंट चाहिए। प्रेजेंट में दो ठो वर्ब हम लोग कहते थे, we one और वी फाइव। तो यहां पर क्या यूज करते थे? We one या वी फाइव। क्यों यूज किए? अरे भैया ये तो प्लूरल है ना, और ये क्या है? क्या है? सिंगुलर है ना। तो सिंगुलर और प्लूरल दोनों लिखना पड़ेगा ना भैया, आप ही तो जानते हैं। प्लूरल फॉर्म रहेगा तो प्लूरल लगाना है, सिंगुलर रहेगा तो सिंगुलर लगाना है, प्लस ऑब्जेक्ट। अब यहां देखिए we one we five क्या है? वर्ब है ना, यहां देखिएगा यही ना वर्ब है ना। अब, अब आप ही तो बोलते हैं कि सर जो काम चल रहा है उसको प्रेजेंट, अरे भैया जो चल रहा है तो उसको प्रेजेंट में लिखिएगा ना, तो वर्ब ही ना लिखे। क्लियर है? जो बीत गया उसको पास्ट है, तो क्या लिखेंगे? Subject plus V two plus object. यहां क्या है? We to क्या है? पास्ट फॉर्म है, पास्ट फॉर्म है ना भैया, वर्ब का ही फॉर्म है ना ये, क्योंकि काम का असर खत्म हो गया तब ना आप we to का यूज कर रहे हैं। आपको ये ना सिखाए हैं, जब काम का असर खत्म हो गया तो we to है। फ्यूचर में क्या लिखते हैं? उसका भी यही structure है दोस्त, सब्जेक्ट प्लस आप यहां शैल विल लिखते हैं, plus V one plus object लिखते हैं। अब यहां पर शैल विल क्या है दोस्त? इस वर्ब को रिप्रेजेंट करने के लिए एक एक्सुलरीज का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। ये पूरा हमारा क्या कर जाता है इस we one को, क्योंकि जो काम आएगा आने वाले समय की जो बात कर रहे हैं उसमें हम लोग वर्ब के फॉर्म के साथ इसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, ये पूरा एक सेट चलता है। तो हमारा क्या हो गया, तीनों का structure यही चला। ठीक है, क्योंकि हमको रिप्रेजेंट करना है इसको, इसलिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। यानी कि Tense का structure क्या हो गया, subject plus verb plus object हो गया। क्लियर है पहला। दूसरा, Present Tense का structure क्या होता है? Present Tense का structure ध्यान से देखिएगा हम क्या लिख रहे हैं। Present tense का structure होता है subject plus V one V five plus object. Past tense का structure subject plus V two plus object. Future का structure subject plus shall will plus V one plus object. आप बोलेंगे सर ये तो सिंपल फ्यूचर का होता है, सर ये तो सिंपल पास्ट का होता है, सर ये तो सिंपल प्रेजेंट का होता है। नहीं भैया, ये सब इसका structure होता है। क्लियर है? अब हम आपको साबित कर रहे हैं कि present tense का structure सब क्यों होता है। प्रेजेंट का मतलब क्या होता है, सबसे पहले आपको यह समझा दें कि ये structure क्यों होता है, बाकी दूसरा क्यों नहीं होता है, पहले ये आप समझ लीजिए। अब एक एक करके तीनों के बारे में समझेंगे, ठीक है, तीनों के बारे में अलग अलग समझेंगे। तो पहले प्रेजेंट के बारे में आज हम लोग समझते हैं। प्रेजेंट क्यों होता है? प्रेजेंट का मतलब ये हो जाता है काम का असर होना, काम का असर होना। काम का असर कैसे दिखाते हैं हम लोग? प्रेजेंट फॉर्म वर्ब का कौन सा होता है? वी वन होता है और वी फाइव होता है, ना वी टू होता है, ना वी थ्री होता है, ना वी फोर होता है। क्या होता है? या तो वी वन होगा या फिर वी फाइव होगा। क्यों? या तो सिंगुलर फॉर्म में यूज करेंगे या फिर प्लूरल फॉर्म में यूज करेंगे। क्लियर है? तो अब present tense में भी तो बहुत सारा types होता है, आप जानते हैं, इसलिए इसका यही structure होता है। हम यहां पर दूसरा और क्या लिख सकते हैं, आप सोच के देखिए। वर्ब का कौन सा फॉर्म लगाएंगे? V one, V two, V three, V four, V five, पांच फॉर्म है ना, V one, V two, V three, V four, V five, कौन सा लगाएं आप ही बताइए। वी टू पास्ट फॉर्म लगा नहीं सकते हैं, वी थ्री जब काम खत्म हो जाएगा तब इसको यूज नहीं कर सकते, वी फोर नहीं यूज कर सकते। तो बचा क्या हमारे पास? या तो वी वन बचा है, नहीं तो वी फाइव बचा, दोनों में से कोई यूज कर सकते हैं। देखिए वही ना लिखे हैं। इसलिए present tense का जो structure होता है यही होता है, दूसरा नहीं हो सकता है, ऑप्शन ही नहीं है आपके पास। हम आपको सेंटेंस के साथ एग्जाम्पल के साथ साबित करके दिखाते हैं दोस्त। चलिए अभी हम इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, पहले आज सिर्फ एक पढ़ेंगे, फिर अगले दिन एक पढ़ेंगे, फिर एक दिन एक पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए आज हम लोग सिर्फ present tense का पढ़ते हैं दोस्त। चलो इसको इरेज नहीं करेंगे, इसको सामने रखेंगे ताकि हम लोग को बताना इजी हो जाएगा। शुरुआत करते हैं Simple Present Tense का। Simple present tense, simple present tense का कैसे होगा दोस्त? इसका जो structure होगा यही होगा, इसका नहीं। Present tense में चारों का structure यही होगा दोस्त। Present tense में चारों का structure यही होगा और दूसरा हो ही नहीं सकता है। कैसे, अभी आप आपको दिखाते हैं। Subject plus V one V five plus object, ठीक है। क्यों? अब आपको एक एग्जाम्पल देके दिखाते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। जैसे मान लेते हैं कि राम आम खाता है, एक एग्जाम्पल है, सबसे सिंपल और सबसे ज्यादा यूज करने वाला एग्जाम्पल, राम आम खाता है, राम It's a mango, सबसे सिंपल एग्जांपल है। ये हो गया हमारा क्या सब्जेक्ट, ये हो गया क्या वी फाइव, ये क्या हो गया ऑब्जेक्ट। फॉलो कर रहे हैं ना दोस्त हम लोग इसको? क्यों? काम का असर है ना, खाता है, काम का असर है, असर है तो हम लोग को वी वन या वी फाइव लगाने की जरूरत है। तो हम लोग ऐसा एग्जाम्पल लिख के इसको बता रहे हैं। क्लियर है? Present continuous, present continuous tense, इसका structure क्या होता है, हम लोग क्या सीखे थे बताइए। इसका structure यही ना होता है, आप लिखते हैं subject plus is am are plus V four plus object, ये ना लिखते हैं आप? हाँ सर यही तो लिखते हैं। अब एक चीज समझिए, यहां पर इज एम आर क्या है? अभी हम आपको जो वर्ब का structure बताए थे उसमें क्या था, इज क्या था, वी फाइव था, एम और आर क्या था, वी वन था। ध्यान से देखिए, इज क्या बताए थे आपको हम, इज क्या बताए थे, इज आपको वी फाइव बताए थे और एम और आर क्या बताए थे आपको, वी वन बताए थे। और वी फोर के बारे में आपको क्या बताए थे, ये नाउन और एडजेक्टिव हर तरह से इसका यूज होता है, नाउन और एडजेक्टिव हर तरह से यूज होता है। तो इसको अगर हम लोग पूरे को ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट कर लें तो क्या हो गया, structure देखिए क्या दिख रहा है आपको, subject plus V one V five plus object दिख रहा है, हो गया structure. यहां दिखा आपको subject plus V one five plus object, यहां देखिए ध्यान से देखिए, subject plus V one V five plus object यहां मिल गया आपको। अब आप बोलेंगे सर, अब एक क्वेश्चन और आप पूछ सकते हैं, सर यहां वी फोर क्यों लगाएं आप, अब उसका आंसर दे देते हैं आपको, ध्यान से देखिएगा। यही क्यों होता है तो बता दिए, अब दूसरा क्यों नहीं होता इसका आंसर देते हैं आपको। दूसरा इसलिए नहीं होता है क्योंकि हम आपको भी वर्ब का पांचों फॉर्म बताए थे, वी फोर ही एकलौता वर्ब का फॉर्म है जिसमें काम कभी वर्तमान में होने को दर्शाया जा सकता है। ना ही वो वी वन से दिखा सकते हैं, ना ही वो वी टू से दिखा सकते हैं, ना ही वी थ्री से दिखा सकते हैं, ना ही वो वी फाइव से दिखा सकते हैं। तो बचा क्या, वी फोर बचा। वी फोर का इस्तेमाल कैसे आपको सिखाया, या तो नाउन के रूप में हो सकता है, एडजेक्टिव के रूप में हो सकता है, प्रेजेंट पार्टिसिपल के रूप में हो सकता है, या फिर अभी वर्तमान में जब काम हो रहा होता है तो दर्शाते हैं। कंटिन्यूअस में क्या होता है, काम को अभी दर्शाना होता है, काम को अभी दर्शाना होता है। तो आप बोलेंगे सर वी फोर, अरे भैया वी फोर का इस्तेमाल तो पास्ट में भी होता है, फ्यूचर में भी होता है, हर जगह होता है, नाउन के रूप में भी होता है, ठीक है। तो हमको यहां दिखाना क्या है, काम का वर्तमान में होना। तो वर्तमान में होने के लिए हमको वी वन वी फाइव चाहिए, प्रेजेंट दिखाने के लिए क्या चाहिए हमको, वी वन वी फाइव चाहिए, और काम का कंटिन्यूएशन को दिखाने के लिए हमको वी फोर चाहिए, इसलिए वी फोर लिखे। क्लियर हो रहा है? चलो डन। अगला कौन सा है, प्रेजेंट परफेक्ट। दोस्त Present perfect tense, इसका structure क्या होता है? Subject plus has have plus V three plus object, यही होता है ना दोस्त। अब देखिए सब्जेक्ट तो हो गया, हैज का मतलब क्या होता है? वी फाइव, हैव का मतलब क्या होता है? वी वन। वी थ्री का हम लोग क्या एग्जाम्पल अभी सीखे थे, ये एडजेक्टिव रूप में भी इस्तेमाल होता है, क्लियर है। ये जो पास्ट पार्टिसिपल है ये एडजेक्टिव के रूप में भी इस्तेमाल होता है। इतना अगर पूरे को अगर हम लोग ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट कर दें तो क्या बन गया? Subject plus V one V five plus object. Clear है? क्या structure था? यही structure है ना, subject plus V one V plus object. अभी पिछले वाले हम लोग अभी सेक्शन में क्या देखे, अभी जो ऊपर में हम लोग लिखे थे अभी वर्ब का फॉर्म में हैज कहाँ था? वी फाइव पे था, और हैव क्या था? हैव का ही फॉर्म चलता है ना, have had had having has. तो ये वी वन और ये वी फाइव। देखिए क्या है, subject plus V one five plus object, object है ना। क्लियर हुआ? यही क्यों होता है? दूसरा, दूसरा क्यों नहीं होता? अब इसका आंसर देखिए। अब देखिए वी थ्री का यूज आप बोलेंगे सर यहां पर क्यों हुआ है, इसका तो हम समझ गए, अब इसका अर्थ बताते हैं। अब वी थ्री का यूज क्यों करते हैं? वी थ्री का यूज इसलिए करते हैं कि जब काम पूरी तरीके से खत्म हो गया, क्लियर है। बोलेंगे सर कि सर पास्ट में भी तो यूज करते हैं, फ्यूचर में यूज करते हैं। अरे हाँ भैया, तो क्या फ्यूचर में काम खत्म नहीं होता है? फ्यूचर में भी खत्म होता है, लेकिन उसका असर अभी है। असर दिखाने के लिए क्या चाहिए हमको? प्रेजेंट चाहिए। अब प्रेजेंट के लिए क्या है, हम यहां वी वन यूज कर, कर रहे हैं, यानी कि इस काम जो खत्म हुआ उसका असर है कि नहीं है दिखाने के लिए हम लोग को वी वन या वी फाइव चाहिए, प्रेजेंट का वर्ब चाहिए, हम लोग यूज कर दिए हैं, यानी कि काम खत्म हो गया उसका असर है। ध्यान से देखिए, काम खत्म हो गया यानी वी थ्री मतलब काम खत्म हो गया है ना, और वी वन भी मतलब उसका असर है। काम खत्म हो गया लेकिन उसका असर है, इसका मतलब क्या हो गया वो present tense. क्लियर है दोस्त? चलिए अब प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस समझते हैं दोस्त। इसका क्या हो गया? Subject plus has have plus been plus V four plus object. अब देखिए काम, ये देखिए ये structure बहुत लाजवाब structure है दोस्त, बहुत लाजवाब है, मजा आ जाएगा इसको समझने में। ये जो ग्रामेरियन बनाए होंगे ना, बहुत सोच समझ के बनाए होंगे, कमाल का दिमाग लगाए होंगे, बहुत मजेदार है दोस्त। क्योंकि ये सब जो हम आपको बता रहे हैं दोस्त, किसी बुक में ऐसा एक्सप्लेनेशन है नहीं, ठीक है, कहीं एक्सप्लेनेशन ऐसा बुक में आपको मिलेगा ही नहीं। हम कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है उसका शेयर करें, ध्यान से समझिएगा, बहुत मजा आएगा।
इसमें क्या है कि हैज क्या है, वी फाइव अभी हम लोग लिखे हैं, हैव क्या है, वी वन है, और ये बीन क्या है दोस्त, वी थ्री है, ठीक है, अभी लिखे थे बी वाज बीन। अरे यहाँ वी फोर क्या है दोस्त, ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है, क्लियर है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है, ठीक है। अगर पूरे को हम लोग ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट कर लें, अगर यहां से यहां तक को, तो क्योंकि वी थ्री का इस्तेमाल हम लोग एडजेक्टिव रूप में करते हैं, तो क्या बन गया, subject plus V one V plus object, यही structure है दोस्त। यानी कि हम आपको क्या बोले, चारों structure सेम होता है। आपको बता दिया ना, पहले Tense का structure बताया, subject plus verb plus object, ये Tense का structure है। दुनिया का कोई भी सेंटेंस आप निकाल लीजिए, उससे बाहर होगा ही नहीं। अगर वो वाक्य Tense में है तो उससे बाहर होगा ही नहीं। पहला चीज तो कंप्लीट हो गया। दूसरा चीज, अगर वो Tense का सेंटेंस है तो Tense का structure है तो उसका तीनों का structure भी वही होगा। चलो ये भी मतलब समझ में आ गया। तो Present Tense का structure आपको ये होता है दोस्त, subject plus V one V five plus object, ये Present Tense का structure है। कोई बहुत लोग आपको समझाएगा कि ये सिंपल प्रेजेंट का है। दोस्त हम आपको लॉजिक के साथ समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा क्यों होता है। ये प्रेजेंट का structure है दोस्त, क्लियर है। अब इसके साथ हम चारों को साबित करके दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि सारा structure यही है, ऐसा ही होगा ना। ये क्लियर हुआ, ये क्लियर हुआ, ये क्लियर हुआ, इसको समझा देते हैं दोस्त, इसको देखिए कितना मजा आएगा। अब समझ में आ गया ये। अब अगला क्वेश्चन है कि यही क्यों होता है सर, इसमें बीन क्यों लगाते हैं, इसमें वी फोर क्यों लगाते हैं। अब उसका भी आंसर ले लीजिए। अब अपने डेफिनेशन को यहां देखिए, यहां पर क्या लिखा हुआ है, आपको क्या समझाते हैं हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का, जब हम सिंपल प्रेजेंट हम लोग पढ़े थे तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा, हमको बार बार बोल रहे हैं हम लोग अपने सारे वीडियो को Tense का देखिएगा, उसके बाद इसको देखिएगा, बहुत मजा आएगा दोस्त, एकदम यहां बैठ जाएगा। फिर कोई भी आपसे किसी भी तरह का सवाल पूछेगा, आप जरूर सवाल का आंसर देंगे और शायद आप बहुत अच्छे से इसकी आपकी मास्टरी हो जाएगी इसके ऊपर। ध्यान से देखिएगा, ये बहुत कमाल का वीडियो बनने रहा है दोस्त। अब देखिए इस तीनों को हम साबित कर रहे हैं, तीनों शब्द जो लिखा हुआ है ना, हम इसमें साबित करेंगे तीनों शब्द क्यों लिखा हुआ है। सबसे पहले प्रेजेंट, प्रेजेंट के लिए क्या चाहिए आपको, या तो वी वन चाहिए तो वी फाइव चाहिए, क्लियर है। देखिए यहां पर वी वन वी फाइव यानी क्या हो गया, प्रेजेंट, प्रेजेंट हो गया। परफेक्ट, परफेक्ट के लिए क्या चाहिए हमको, परफेक्ट, कोई काम परफेक्ट मतलब काम पूरी तरीके से खत्म हो गया है, काम को खत्म दर्शाने के लिए क्या चाहिए आपको, वी थ्री चाहिए ना भैया, समझिए ना। यहां देखिए वी थ्री, परफेक्ट। ये देखिए यहां पर हो गया प्रेजेंट, ये बीन क्या हो गया? परफेक्ट। और काम अभी चल भी रहा है, काम अभी चल भी रहा है, तो उसके लिए क्या चाहिए आपको? जो काम का भी वर्तमान में होना को अगर दिखाना हो तो क्या करेंगे? वी फोर दिखाएंगे। क्यों? क्योंकि इकलौता वर्ब है जो काम के कंटिन्यूएशन को दिखाता है, बाकी कोई भी वर्ब नहीं है जो कि दिखाता हो काम के कंटिन्यूएशन को। तो यहां पर हो गया कॉन्टिन्यूअस, यानी क्या दिख गया? Present perfect continuous. तो आप बोलेंगे सर यहां पर बीन क्यों लगाए? अरे भैया जब परफेक्ट दिखाना था तो डायरेक्ट we three लिख देते। अब उसका एग्जाम्पल देते हैं दोस्त। अब एक वाक्य में एक ही काम को दर्शाने के लिए, ध्यान से सुनिएगा, एक वाक्य में एक ही काम को दर्शाने के लिए हम लोग दो वर्ब नहीं लगा सकते हैं। क्लियर है? क्योंकि अब मान लेते हैं हमारे घर में एक काम आप ही को दो काम करना है, तो क्या दोनों के लिए दो अलग-अलग आदमी लाएंगे? आप ही को यूज करना है, सबको पता है कि आप ही करेंगे, तो दो अलग-अलग आदमी के बारे में बात करेंगे कि सिर्फ आप ही के बारे में बात करेंगे? तो उसी तरह से यहां पर जब काम एक ही है, जैसे मां दो घंटे से खाना बना रही है, यही वाला एग्जाम्पल आपको दिए थे ना, जब मां दो घंटे से खाना बना रही है, खाना बनाने का तो काम एक ही है ना भैया, काम का खत्म होना एक अलग काम है, लेकिन काम जो हो रहा था क्या, खाना बनाने का, तो खाना बनाने वाला काम था क्या था, कुक, तो कुक था, है ना, तो कुकिंग लिखे थे। अब उसी काम का एक हिस्सा खत्म हो गया था ना, तो उसी का एक हिस्सा को खत्म करने के लिए, खत्म होना दर्शाने के लिए हमको एक डमी भी थ्री चाहिए था, नकली भी थ्री चाहिए था। तो नकली भी थ्री हम कहां से लेकर आते? तो नकली भी थ्री दिखाने के लिए, काम का उसी हिस्से को अलग से खत्म होकर दिखाने के लिए हमको बिन की जरूरत पड़ी। तो हम लोग के पास बी वॉज बिन, बिन था हमारे पास, तो हम लोग बिन यहां लगा दिए। क्लियर हुआ? क्योंकि इसी से हमको पता चल गया कि काम का एक हिस्सा पूरी तरीके से खत्म हो गया है और दूसरा हिस्सा अभी भी काम चल रहा है। जैसे माँ खाना बना रही है तो चूल्हे पे कुछ सामान चढ़ा हुआ है और कुछ बनना बाकी है। तो इस तरह से आप देखेंगे क्या, subject plus has have plus been plus V four plus object, यही क्यों हुआ, इसका आंसर था। दूसरा नहीं हो सकता था क्योंकि आप प्रेजेंट फॉर्म दिखा दिए, परफेक्ट काम को परफेक्ट आपको दिखाना था और उसी वर्ब से आपको कंटिन्यूएशन भी दिखाना था, एक ही वर्ब से दोनों काम नहीं संभव था, तो कंटिन्यूएशन का काम जो भी वर्तमान में चल रहा था उसको उससे से दिखाए, और जो काम पूरे खत्म हो गया था एक डमी था तो उसके लिए हम लोग डमी परफेक्ट लगाए। तो इस तरह से हमारा ये structure पूरा हो गया और दूसरा नहीं हो सकता था किसी भी कंडीशन में नहीं।
अब आपको हमको लगता होगा पूरा क्लियर हो गया होगा। आपको क्या करना है दोस्त, इस वीडियो को बार बार, दो बार, तीन बार करके, बार बार करके देखिए, हम क्या क्या बोले हैं बार बार सुनिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त। ये वाला चीज किसी बुक में लिखा हुआ नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। ये वाला चीज किसी बुक में आपको मिल ही नहीं सकता लिखा हुआ कि क्यों आखिर ऐसा हुआ है। अब आपको एक छोटा सा काम करना है, इतना बढ़िया इंफॉर्मेशन के लिए आप क्या करें, इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि इस तरह का इंफॉर्मेशन दोस्त रेयर ऑफ द रेयर आपको मिलता है। तो जितना हो सके लोगों को बताएं, अपने दोस्तों को बताएं, ताकि वो भी इस तरह के इंफॉर्मेशन को यूज़ करें और उनका भी Tense काफ़ी मजबूत हो जाए दोस्त। ठीक है, क्लियर है। मिलते हैं अगले वीडियो में पास्ट फॉर्म के साथ। पास्ट का structure यही क्यों हुआ इसको समझने के लिए दोस्त। ठीक है, थैंक यू दोस्त।